नमस्कार, सुंदरानी स्टूडियो से मैं अनिरुद्ध दुबे आप सबका स्वागत करता हूं। Dr.MayaMasand वास्तु, ज्योतिषी, रेकी, क्रिस्टल एवं हिप्नो काउंसलिंग के क्षेत्र में जाना पहचाना नाम है। भारतीय एवं चाइनीज ज्योतिषी और फेंगशुई पर इनकी पुस्तकें आ चुकी हैं। Dr.MayaMasand BCom एवं LLB करके गोवा हाई कोर्ट में अच्छी खासी वकालत की प्रैक्टिस कर रही थी। अचानक हृदय परिवर्तन हुआ, मन परिवर्तन हुआ और वे ज्योतिषी विद्या की तरफ बढ़ती चली गईं। आज कुछ सवाल लेकर हम माया जी के सामने हैं। माया जी, सबसे पहले तो सुंदरानी Video वर्ल्ड में आपका स्वागत है।
जी, thank you.
माया जी, एक सवाल है, महत्वपूर्ण सवाल। आप पढ़ाई करने के बाद वकालत के पेशे से जुड़ी हुई थी, अचानक ऐसा जीवन में क्या चमत्कार हुआ कि आप ज्योतिषी विद्या की तरफ अग्रसर हो गईं?
जी, आपका सवाल तो बहुत अच्छा है। एक्चुअली मैं शुरू से ही, बचपन से जब मैं स्टडी कर रही थी, धीरे धीरे अपने टारगेट की तरफ बढ़ रही थी, उस समय शुरू से ही मुझे ये महसूस होता था कि हमारे आसपास कुछ ऐसी एनर्जीज हैं जो हमको समय के पहले, ऐसी शक्तियां हैं जो अगर हमें सही तरीके से समझें तो समय के पहले हमको बहुत सारी जानकारियां दे सकती हैं।
जी। जी। जी।
जिस प्रकार से किसी सूक्ष्म चीज़ को देखने के लिए मैग्नीफाइंग ग्लास की ज़रूरत रहती है, उसी प्रकार इन शक्तियों को समय समझने के लिए कुछ समय चाहिए रहता है।
जी।
इसलिए इस तरह पूरा ध्यान नहीं देते हुए धीरे धीरे मैंने अपने टारगेट को देखा, हाई कोर्ट में लॉ प्रैक्टिस किया।
जी।
वहाँ प्रैक्टिस करते हुए कुछ ऐसी घटनाएं हुई जिसके कारण वो बचपन की वो बातें मुझे दोबारा याद आई और मुझे लगा कि मुझे ज्योतिष के क्षेत्र में कुछ करना चाहिए।
जी। जी।
किसी भी स्थान पे जाने के बाद वहाँ होने वाली घटनाओं के बारे में थोड़ा एहसास होना और बाद में वो सही हो जाना। और हाई कोर्ट में जब मैं प्रैक्टिस कर रही थी तो वहाँ पे कुछ दूसरे शहर में हमें वहाँ जैसे वहाँ पे ये था कि हाई कोर्ट में जहाँ मैं प्रैक्टिस कर रही थी मुझे जजेस के एग्ज़ाम देने थे और मुझे जज बनना ही मेरा मेन टारगेट था, वकालत करना नहीं।
जी जी। जी।
पर आउटसाइडर होने के कारण हम 10 साल तक जज के एग्ज़ाम नहीं दे सकते थे गोवा में।
जी जी।
जो भी कारण बना कि मैंने ये फील्ड छोड़ के अपनी मेन पसंद की इन सारी विद्याओं में जो मेरा इंटरेस्ट था उसकी तरफ मैंने रुख कर लिया। और इंदौर में 2001 में मैंने इंदौर में अपना सेंटर खोला और इसे रिसर्च के तौर पर शुरू किया।
जी जी जी। कई बार ज्योतिषी विद्या को अंधविश्वास से जोड़ दिया जाता है, इस बारे में आपकी क्या राय है?
ये तो आपने बहुत ही अच्छा प्रश्न किया है। दुर्भाग्यवश ज्योतिष जो कि हमारे शास्त्रों की अद्भुत धरोहर है, उसे कई लोग चंद भ्रांतियों के कारण और विश्वास, संतुलित विश्वास नहीं होने के कारण उसके प्रति बहुत ज़्यादा अरुचि और अवहेलना के नज़र से देखते हैं।
जी। जी जी।
सबसे मेन दो कारण हैं जो मेन सभी लोग बोलते हैं। पहली बात ये कि हमें कर्म में विश्वास करना चाहिए, कर्म के बिना गति नहीं है।
जी।
और दूसरा, अगर भगवान ने हमारी किस्मत में लिखा है तो हम उस तरफ क्यों नहीं जाएं, बल्कि ज्योतिषी उपचार क्यों कराएं।
जी जी।
तो उसके बारे में बस मैं दो ही बातें बोलना चाहती हूँ कि कर्म करना बहुत ज़रूरी है, ये तो सब जानते हैं और वो सच भी है।
जी।
पर अगर आपको बॉम्बे जाना है, आप दिल्ली की टिकट ले लीजिए, पूरा पैसा भी खर्चा करिए, जर्नी करिए, तो आप कहाँ पहुँचेंगे?
बिल्कुल सही।
अपनी दिशा की तरफ नहीं पहुँचेंगे।
जी।
सालों से वर्क एक शहर में काम करने वाला व्यक्ति जो कुछ प्राप्त नहीं कर पाता है और भाग्य के शहर में अचानक से किसी ज्योतिषी या किसी भी तरह से पहुंचता है और बहुत कुछ प्राप्त कर लेता है, तो वो क्यों होता है?
जी।
वो इसलिए सही दिशा की जानकारी ज्योतिष देता है, पहली बात।
जी।
दूसरी बात ये, जब भगवान ने कोई तकलीफ दी है हमें वैसा ही सहना चाहिए। तो तबीयत खराब होने पर हम डॉक्टर के यहाँ क्यों जाते हैं?
जी जी।
हड्डी तो कुदरती रूप से जुड़ सकती है, फिर भी हम दौड़ के तुरंत डॉक्टर को दिखाते हैं। तो मेरे इतने वर्षों के अनुभव के आधार पर मैं बोल सकती हूँ कि ज्योतिष पर अंधविश्वास तो मत करिए, पर विश्वास करना आपके लिए, हर व्यक्ति के लिए, आम या खास, सभी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी जी। किस्मत के चार स्तंभ, ये कॉन्सेप्ट पे आपने बहुत काम किया, क्या क्या कर रही हैं, इसके बारे में हम जानना चाहेंगे।
हाँ, ये तो बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है, मैं बताना भी चाहूँगी, क्योंकि हमारी लाइफ में इस सब टॉपिक के ऊपर मैं पिछले 20 सालों से हालांकि काम कर रही हूँ और पूरा अच्छा रिजल्ट भी मिला है। चार स्तंभ है हमारी किस्मत के, वो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं कि जिस प्रकार से चार दिशाओं का महत्व है, जिस प्रकार से चार लोग अगर कोई बात बोलते हैं तो हम मानते हैं, चार धाम मोक्ष के लिए चाहिए रहते हैं। पूरा जीवन की यात्रा जब पूरी हो जाती है तो चार कंधे जरूरी होते हैं अंतिम यात्रा के लिए।
बिल्कुल सही।
उसी प्रकार मैंने ये महसूस किया है कि अगर हम एक ही किसी प्रणाली या विधि के ऊपर कार्य करते हैं तो पूरी सफलता नहीं मिलती है, और फिर लोगों को ये लगता है कि हमारी जो समस्याएं हैं वो पूरी तरह से ठीक नहीं हो पा रही हैं।
जी।
तो इस प्रोग्राम में मैंने चार स्तंभ मेन रखे हैं, मेन टॉपिक हैं। पहला है ज्योतिष, जिसमें कि ग्रहों से संबंधित सारी समस्याओं का मैं समाधान देती हूँ।
जी।
दूसरा है वास्तु, क्योंकि अगर हमारे ग्रह अच्छे हैं और हमारा वास्तु हमें फेवर नहीं करता है तो उसमें भी बहुत प्रॉब्लम आता है। तीसरा होता है कि हमारे चक्र, अगर हमारा ज्योतिष और वास्तु सही है पर किसी कारणों से हमारे सात चक्र पूरी तरह से बैलेंस नहीं है, हमारा ऊर्जा मंडल पूरी तरह से दूषित हो गया है, तो उसे रेकी शक्ति के द्वारा हीलिंग दी जाती है, तो उन चक्रों को देखना रहता है।
जी।
और फिर सबसे बड़ी बात कि हमारे शरीर के अंदर जो सूक्ष्म एनर्जी है, जिसको कि हम सम्मोहन के द्वारा या अवचेतन मन की शक्ति को जागृत करके ठीक कर सकते हैं।
जी।
वो इस प्रोग्राम का चौथा स्तंभ है, जिसमें कि आप अपने सेल्फ की एनर्जी को इतना बढ़ाते हैं कि आपकी सारी समस्याएं ठीक होती हैं।
ज्योतिषी और वास्तुशास्त्र के क्षेत्र में आपने बहुत लंबा सफर तय किया है।
जी जी।
खास करके मैं ये दो तरफ ही बात करना चाहूँगा, तो इसके बारे में आपका क्या ओपिनियन है? क्या मतलब आपके लंबे क्या अनुभव जुड़े रहे इससे?
मेरे जीवन में इसके साथ तो बहुत बहुत ही ज़्यादा लंबे अनुभव रहे, क्योंकि पिछले 20 सालों से मैं बिना रुके लगातार केवल एक शहर एक एरिया में नहीं बल्कि ऑल ओवर इंडिया और बाहर भी सेमिनार्स कर रही हूँ, लेक्चर्स देती हूँ।
जी। जी।
और टाइमली मुझे जब ये महसूस होता है, एक बार नहीं बल्कि हज़ारों बार इन सालों में कई कुंडलीज मेरे पास आती हैं जिसमें कि कई पेरेंट्स अपने बच्चों की सिर्फ इस कारण कि 25-26 साल का लड़का या लड़की हो गई है उनकी मैरिज करा देते हैं। खास करके मांगलिक बच्चे रहते हैं या कुछ ऐसे सप्तम के दोष होते हैं, जैसे कभी मुझे अवसर मिला तो मैं उस बारे में डिटेल में बताऊंगी। पर सप्तम के दोष होने से, जैसे कि मैंने बताया है कई सेमिनार्स में, लेक्चर्स में, कि एक समय सीमा के पहले जब तक उन ग्रहों की एनर्जी हट नहीं जाती है मैरिज नहीं करना है।
जी।
और अक्सर लोग मैरिज करवा देते हैं और फिर तकलीफ होती है तो वापस आते हैं।
जी।
कई बार तो मैंने ऐसे भी अनुभव किए हैं कि जिनको मैंने मना बोला है कि यहाँ इस महीने या इस साल तक मैरिज नहीं करवानी है, तो वो मैरिज करा देते हैं, फिर अच्छा रिश्ता मिल गया कर लिए।
जी।
मेरे हिसाब से तो ज्योतिष में अगर वो सही वो करेंगे तो आज जो बच्चे इतना तकलीफ ले रहे हैं, लड़कियां जो ससुराल में जाके तकलीफ लेती हैं एक समय के पहले मैरिज हो जाने से, उसमें भी मैंने बहुत केसेस देखे हैं जिससे मुझे काफ़ी दुख होता है।
जी।
दूसरा ये कि वास्तु में बहुत सारी मिसकंसेप्शन जो लोगों में है वो ठीक होना बहुत ज़रूरी है।
जी।
जैसे साउथ दिशा है या फिर घर में जो बने हुए हैं घर तोड़ना ज़रूरी नहीं। मेरा सबसे पहला आह्वान लोगों से ये रहता है, रिक्वेस्ट ये रहती है कि घर को तोड़े नहीं, अगर एनर्जी को बैलेंस करेंगे तो बिना तोड़े भी ठीक हो सकता है।
जी।
तो इस क्षेत्र में मैंने बिना तोड़े काफ़ी लोगों के हजारों प्रॉब्लम ठीक किए हैं।
माया जी, मैंने देखा लोग वार के हिसाब से कपड़े पहनने लगे हैं।
जी।
मंगलवार हो तो लाल भगवा, बुधवार हो तो हरा ड्रेस होना चाहिए, गुरुवार हो तो हल्का पीला, शुक्रवार हो तो सफ़ेद और शनिवार हो तो ब्लैक। ये किस तरह का आजकल कॉन्सेप्ट चल पड़ा है ये कपड़े का?
वैसे अगर माना जाए तो ये गलत भी नहीं है, क्योंकि कुछ भी कहिए ग्रह हमारे ऊपर बहुत प्रभाव डालते हैं और उस ग्रहों को ठीक रखने के हिसाब से ही हम रत्न धारण करते हैं।
जी।
आम पर्सन कई बार कुंडली नहीं जानने के कारण या उनका भाग्य का रत्न क्या है वो नहीं जानने के कारण ओवरऑल जो वाइब्रेशंस रहते हैं उसके अनुसार कलर पहनते हैं। पर फिर भी ये एक प्रश्न अक्सर उठता ही है कि सबको सेम कलर सूट करता है कि नहीं। उस बारे में मैं यही बोलना चाहूँगी कि थोड़ी जानकारी लेके ही करें। उदाहरण के लिए अगर किसी को ग्रीन कलर सूट नहीं करता है, उसकी कुंडली में बुधवार के दिन पहनना नहीं है बल्कि दान करना है कोई चीज़, तो वो हरा पहनेगा तो उसे अड़चन आ सकती है। इसलिए आधी अधूरी जानकारी के बजाय पूरी जानकारी लेके अगर आप पहनते हैं तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है डेफिनेटली।
जी। हमारे छत्तीसगढ़ में तंत्र मंत्र का बड़ा गहरा प्रभाव माना जाता है।
जी जी,
तो क्या तंत्र मंत्र से भविष्य में झांकने की क्षमता आ जाती है?
ये प्रश्न थोड़ा उलझन वाला है। हालांकि यही सही है कि तंत्र बहुत हद तक व्यक्ति की मदद कर सकता है, पर अगेन वही होता है कि अगर इसे सही तरीके से उपयोग किया जाए तो ही सही रहता है, अन्यथा उसी तंत्र विद्या के कारण ही कई लोग जो यूज़फुल हमारा वास्तु ज्योतिष है उसकी तरफ नहीं बढ़ के गलत दिशा की तरफ चले जाते हैं।
जी। कुछ तांत्रिकों को मैंने ये देखा कि वे अदृश्य शक्ति का आह्वान करते हैं और फिर उनके कान में कहीं कुछ सुनाई पड़ता है, फिर उसके हिसाब से जो है प्रभावित लोग जो हैं उनके पास जो आने वाले हैं उसका जवाब भी देते हैं। तो ये किस तरह का मतलब क्या विधा मानी जाए इसको, या क्या सोचा जाए इसके बारे में?
इसको साइंटिफिकली अगर जोड़ा जाए तो एक्चुअली जो हमारा सबकॉन्शियस माइंड होता है, अगर उसे प्रॉपर अट्यून किया जाता है तो कुछ चीज़ें महसूस होती हैं।
जी।
अगर वो उसे सही तरीके में, मैं ये उस संदर्भ में बोल रही हूँ जो सही तरीके से कर रहे हैं बिना किसी शल के, तो उसमें महसूस होता है जिसमें कि वो जवाब दे सकते हैं। हैं।
अभी हाल में ही चंद्र ग्रहण पड़ा था और मैंने अक्सर देखा कि जब भी चंद्र ग्रहण पड़ता है, सूर्य ग्रहण पड़ता है, तो उस पर क्या राशियों पर क्या इसका प्रभाव रहेगा और क्या इसका असर रहेगा, देश में रहेगा, प्रदेश में रहेगा, शहर में रहेगा।
जी जी, कल ही गया।
विभिन्न चैनलों में बहुत इस पर जो है चलते रहते हैं और कई अखबारों में इस पर जो है ज्योतिषियों से सलाह के आधार पर कई सारी चीज़ों का प्रकाशन भी होता है।
जी जी।
इसके बारे में आपकी क्या राय है?
वैसे नॉर्मली देखा जाए तो चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण का प्रभाव तो बहुत होता है, और इस बार का चंद्र ग्रहण तो बहुत सालों के बाद उस विशेष योग में आया था, और वो भी गुरु पूर्णिमा पे। इसका असर तो बहुत होता है। चंद्र जैसे कि सब जानते ही हैं कि मन का कारक होता है और मन पर बहुत प्रभाव देता है।
जी
सूर्य जो रहता है वो आपकी शक्ति, प्रभाव और आपकी कार्य क्षमता के ऊपर कार्य करता है, यश प्रसिद्धि भी करता है।
जी जी।
तो उस समय अगर कुछ विशेष निर्णय लेने हैं रिलेशन संबंधी, तो उस समय चंद्र ग्रहण आना कई बार थोड़ी सी तकलीफ दे सकता है और सूर्य ग्रहण कई बार आपके कार्य में अड़चन दे सकता है। इसलिए इस समय में कुछ सूतक के अनुसार जो भी नियम रहते हैं उसका पालन करना चाहिए, विशेष निर्णय नहीं लेने चाहिए। और दान दक्षिणा वगैरह तो होता ही है, वो तो करते ही हैं, बहुत ज़्यादा उसे नहीं बढ़ाते हुए उसका महत्व तो है।
करते ही हैं। जी। मैं फिर से वास्तुशास्त्र की बात करूंगा। आजकल ये है कि देखा मैंने बिल्डर्स कॉलोनियां बना रहे हैं, फ्लैट बना रहे हैं, तो अखबारों में जो विज्ञापन भी आते हैं तो वास्तुशास्त्र को लेकर कहीं ना कहीं जो है उसमें ऐड में उल्लेख भी होता है।
जी जी।
और हर किसी के दिमाग में कहीं ना कहीं वास्तु बैठा हुआ है। यहाँ तक कि एक जाने माने डायरेक्टर हैं राम गोपाल वर्मा, उन्होंने तो अपनी एक फिल्म का नाम ही रख दिया था वास्तुशास्त्र। तो मैं फिर उस वास्तुशास्त्र के बारे में थोड़ा सा जो है डीपली समझना चाहूँगा, भले वो शॉर्ट में आप समझाएं लेकिन इस पर जरूर प्रकाश डालें।
जी जी। अब मैं भी इस बारे में कुछ बताना ज़रूरी चाहूँगी, क्योंकि वास्तुशास्त्र जो है यानी कि हमारा घर वास्तु के अनुसार बनना चाहिए। जितना हम अफोर्ड कर सकते हैं, जितना ज़मीन जितनी उपलब्ध है उसके हिसाब से जितना हम कर सकते हैं उतना तो ज़रूर करना चाहिए। पर अभी जो आपने उल्लेख किया कि जो आज बिल्डर्स हैं वो अपने एड में डालते हैं हम वास्तु के अनुसार दे रहे हैं, क्योंकि इस फील्ड में मैं पिछले 20 सालों से बहुत ही सक्सेसफुली काम कर रही हूँ और बहुत सारी चीज़ें मैंने प्रूव भी की हैं। उस आधार पे मैं ये ज़रूर बोलना चाहूँगी कि अगर बिल्डर्स ये बोलते हैं कि हम वास्तु के अनुसार कर रहे हैं तो लोगों को मिसगाइड नहीं करें, क्योंकि ऐसे कई मकान मैं देखने गई हूँ जो कि ये बोला गया कि वास्तु के अनुसार है, पर उसमें किचन, सीढ़ी या रूम्स उतने सही नहीं हैं।
जी जी
सिर्फ वास्तुशास्त्र के नाम पे जो बिल्डर्स हैं वो दो ही चीज़ें ध्यान में रखते हैं कि किचन है वो आग्नेय कोण में बना देते हैं और जो मंदिर है वो ईशान कोण में बना देते हैं। वास्तु इतना ही नहीं है, वास्तु बहुत डीप है, उसे समझना चाहिए। वास्तु से बना के दें ये बहुत अच्छी बात है, पर जब सही बनाएं तो ही बोलें, ये भी बहुत ज़रूरी है, ताकि वास्तु जैसे अद्भुत शास्त्र के प्रति भी लोगों की धारणाएं गलत ना हो जाएं।
जी जी। माया जी, जिन विधाओं में आप पारंगत हैं उन पर ये दो पुस्तकें भी पब्लिश हो चुकी है, कुछ कैसेट भी आपके निकले हैं और देश विदेश में जो है आपकी जो है कीर्ति पहुंच चुकी है और आपको सम्मान भी मिला, मॉरिशस में आपको अवार्ड भी मिला। तो ये जो आप इन विधाओं पे आपने इतना काम किया और इन उपलब्धियों को लेकर कितना खुश होती हैं और अपनी इस खुशी को किस तरह संक्षेप में व्यक्त करेंगी आप?
डेफिनेटली खुशी तो होती ही है, क्योंकि इसके पहले जैसे कि आपने पहले बताई कि मैं वकालत के फील्ड में रही और जज बनने की इच्छा के लिए मैं उसी फील्ड में चल रही थी। वहाँ पर ये था कि अगर किसी को कोई तकलीफ़ होती है तो हम उसको ठीक कर सकते हैं एज ए एडवोकेट। तो नेम फेम मनी सक्सेस, मेरे हिसाब से तो मैं यही बोलना चाहूँगी कि नेम फेम मनी सक्सेस मुझे वहाँ भी थी, पर इस फील्ड में एक ऐसा सेटिस्फेक्शन है जो कि व्यक्ति को सही दिशा दिखाता है। हमारे जो शास्त्र हैं वो हमारी धरोहर है, अगर हम उसे सही तरीके से इंटरप्रेट नहीं करेंगे तो वो सारी विधाएं लुप्त होती चली जाएंगी।
जी।
जैसे कि फेंगशुई एक शास्त्र है, वास्तुशास्त्र है जो चाइना से आया है, पर अफसोस की बात यह है कि वो चाइना से आया हुआ शास्त्र बेसिकली हमारा कल्प वास्तु है।
जी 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 जी।
जब मैंने वास्तु स्टार्ट किया था, शुरू किया था 2001 और 2 में, तब मेरे मन में यही धारणा थी कि एक व्यक्ति एक मकान तो जीवन भर मुश्किल से बना पाता है, उसके लिए ये बिल्कुल भी संभव नहीं है कि अकॉर्डिंग टू वास्तु उस मकान को तोड़ पाए और अपनी मर्जी से बना पाए।
जी जी।
तो उसमें कुछ एनर्जीज बैलेंस करनी पड़ती है। तो हमारे शास्त्रों में पहले ये नियम रहता था कि हम तोड़े बिना 20-20 मकान रहते थे घर में, पर एक टॉयलेट नहीं बनाते थे, और अगर टॉयलेट बनाते थे तो बाहर आंगन में तुलसी जी का पौधा रहता था, उसके दूसरी तरफ टॉयलेट्स रहते थे, ताकि घर में एनर्जी निगेटिव नहीं हो।
जी।
वो एक हमारी एनर्जी को संतुलित करता है।
जी।
बाद में जो मॉडर्न वास्तु आया वो पूरी तरह से तोड़फोड़ करता है, जिसके कारण उसे सही तरीके से लोग उपयोग नहीं कर पाते हैं।
जी।
इतने सालों में मैंने न केवल ज्योतिष में अच्छी तरह से लोगों को बताया है और उनको सही समाधान दिया है बिना किसी इधर उधर में उलझाए हुए और उनके गलत डायरेक्शन में ले जाने के, उसी प्रकार से बिना तोड़े वास्तु में भी जो किया है उससे जो मुझे ब्लेसिंग मिलती है, नेम फेम तो मिलता ही है, पर जो ब्लेसिंग मिलती है उससे मुझे बहुत अच्छा लगता है। और आगे भी
फेंगशुई की आपने बात की, रेकी, ये भी पिछले कुछ सालों में जो है कानों में बहुत सुनाई पड़ता है रेकी, और आपका रेकी पर भी बहुत अध्ययन रहा, उस पर भी आपने बहुत काम किया है, तो रेकी पर भी हम जानना चाहेंगे कि आखिर ये है क्या?
रेकी एक असल में एक जापानीज पद्धति है जिसमें कि ये माना जाता है, या वैसे यूनिवर्सली सब मानते हैं कि यूनिवर्स में दो एनर्जीज रहती हैं, पॉजिटिव और निगेटिव।
जी
जैसे चुंबक से लोहा खिंच के आता है, उसी प्रकार से पॉजिटिव एनर्जी पॉजिटिव सोर्स की तरफ आ जाती है। अगर आप अपने चक्रों को बैलेंस करते हैं एक शक्ति के द्वारा, एक मंत्र के द्वारा, तो आपके शरीर की शक्ति आपको पूरी तरह से ठीक कर सकती है। तो उसी आधार पर रेकी है जिसको भी मैं काफ़ी सालों से कर रही हूँ और उसका भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। मैं इसमें एक ही शब्द बोलना चाहूँगी कि अगर रेकी आप उपयोग करते हैं अच्छी तरह से, तो जैसे कि पहले लोग दवाइयाँ खाते थे, आजकल दवाइयाँ लोगों को खा रही हैं, तो इस पद्धति में आने से एटलीस्ट आप हैवी दवाइयों से बच सकते हैं, दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट से बच सकते हैं, और बीमारी जो डॉक्टर्स को पकड़ में नहीं आती है, रेकी शक्ति करने से आपकी बीमारी डॉक्टर्स को भी समझ में आती है और सही इलाज कुछ रेकी के द्वारा होता है और कुछ आपको सही इलाज मिलने के कारण होता है।
जी। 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 आपने कीमती वक्त दिया माया जी, उसके लिए हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं।
Thank you.
अभी हम देश की जानी मानी ज्योतिषी और वास्तुशास्त्री माया मसंद जी से बातचीत कर रहे थे। उनसे जुड़े हुए अनुभवों से हमें रूबरू होने का मौका मिला और जल्द हम फिर किसी बड़ी हस्ती के साथ आपके समक्ष होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।